आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको सोया बड़ी के पकौड़े बनाना की रेसिपी बता रहे हैं, जो बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनेगी। सोया बड़ी के पकौड़े कैसे बनते हैं, सेम पनीर जैसे लगेंगे आपको पकौड़े, जिनका टेस्ट बहुत ही अच्छा रहेगा। ये देखिए, खाने में बिल्कुल बहुत टेस्टी है ये हमारे सोया बड़ी के पकौड़े। आप बिल्कुल ब्रेकफास्ट में बना सकते हो घर पे बड़ी आसानी से। बहुत ही आसान इसकी रेसिपी है। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी, कुरकुरे और स्वादिष्ट हमारे सोया बड़ी के पकौड़े। तो चलो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नमक, रेड चिली पाउडर, अजवाइन, जीरा, ये क्या जीरावन, चाट मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया और सोया बड़ी। इसको हमने एक घंटे तक गला के रखा है अच्छे से। ये देखिए अच्छे से गल चुका है हमारा सोया बड़ी। थोड़ा सा बेसन लिया है, इसमें बेकिंग पाउडर मिलाया हमने, थोड़ा सा मिलाया, थोड़ा सा बेकिंग पाउडर मिला लिया हमने बेसन में। ये देखिए सारे मसाले हमने तैयार कर लिए पहले से ही। आज हम सोया बड़ी के पकोड़े बनाने की रेसिपी बता रहे हैं। सोया बड़ी के पकोड़े कैसे बनते हैं, ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट है। सवेरे सवेरे नाश्ता में आप सोया पकोड़े ले सकते हो। आज हम आपको सबसे पहले नमक ऐड कर देंगे बेसन में, फिर अजवाइन, फिर जीरा, चाट मसाला, जीरावन, हल्दी पाउडर और धनिया, सभी को बेसन में हमने अच्छे से मिला लिया है और मिक्स कर लेंगे। आप भी ट्राई करिए सोया पकोड़े। सवेरे सवेरे नाश्ता में आप सोया पकोड़े ले सकते हो। पानी ऐड करेंगे। ये देखिए बेसन में पानी ऐड किया है, थोड़ा ही पानी ऐड करना है आपको, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। ये बेसन को अच्छे से लगा लेंगे पानी ऐड करके। ये देखिए हमारा बेसन को अच्छे से लगाया जा रहा है। थोड़ा और पानी डाल लेंगे। उसको ना अपने को गीला रखना है ना टाइट रखना है, मीडियम मीडियम उसका पेस्ट बना लेंगे बेसन का, जिससे हमारे सोया बड़ी के ऊपर अच्छे से लेप हो जाए। ये सोया बड़ी ऐड कर दी हमने सारे बेसन में। ये सभी सोया बड़ी को अच्छे से बेसन के अंदर मिक्स कर लेंगे और लपेट देंगे इसको अच्छे से। ये हमने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें ऑयल को अच्छे से गर्म किया है। उसमें हम पकौड़े छोड़ रहे हैं सोया बड़ी के। सोया बड़ी के एक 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 पकौड़े अच्छे से फ्राई कर रहे हैं हम।
ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से धीरे धीरे एक एक पकौड़े को तेल में फ्राई किया जा रहा है। पाँच मिनट तक हम फ्राई करेंगे इनको अच्छे से। ये देखिए सारे पकौड़ों को हमने एक एक करके छोड़ दिए हैं। आज सवेरे के ब्रेकफास्ट में हम सोया पकौड़े बना रहे हैं। आप भी इसको बड़ी आसानी से घर पे बना सकते हो ब्रेकफास्ट में। कोई मेहमान आए उसके लिए भी आप बना सकते हो। इसका बहुत ही टेस्ट आएगा। देखिए धीरे धीरे हमारे पकौड़े अच्छे से फ्राई होने लगे हैं। ये देखिए पाँच मिनट अच्छे से फ्राई कर लेंगे इनको मीडियम गैस फ्लेम पे। ज़्यादा गैस की तेज़ फ्लेम नहीं रखना है, वरना सारे पकौड़े ऊपर ऊपर जल जाएंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखें आप। ये देखिए हमारे पकौड़े अच्छे से फ्राई कर लिए। थोड़े से इसको दबा के देख लेंगे फ्राई हुए कि नहीं हुए, टेस्ट कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छे फ्राई हो चुके हैं, ब्राउन ब्राउन।
देखिए दोस्तों, हमारे पकौड़े बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए बहुत अच्छा टेस्ट है इनका। आप भी हमारी रेसिपी को ट्राई करिए। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। रोज़ रोज़ नए नए वीडियो देखिए। धन्यवाद।